इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Fincar Tablet का इस्तेमाल बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लासिया के इलाज में किया जाता है। यह बढ़े हुए प्रोस्टेट ग्रंथि के आकार को कम करने में मदद करता है और पेशाब करने में कठिनाई, पेशाब करने की तत्काल आवश्यकता और पेशाब को रोकने में असमर्थता जैसे लक्षणों से राहत देता है। Fincar Tablet भोजन के साथ या भोजन के बिना मुंह से लेना चाहिए। दवा की खुराक और अवधि नुस्खे के अनुसार ली जानी चाहिए। इसकी अधिक मात्रा आपकी सेहत को नुकसान पहुंचा सकती है। प्रत्येक दिन एक ही समय पर दवा लेना बेहतर है और इसे पूरी तरह से निगलना चाहिए। दवा को लक्षणों पर असर करने में कुछ समय लग सकता है, इसलिए दवा को नियमित रूप से लेना महत्वपूर्ण है। दवा की बेहतर प्रभावकारिता के लिए उपचार का कोर्स पूरा किया जाना चाहिए। यह दवा आमतौर पर अच्छी तरह से सहन की जाती है। हालांकि यह कुछ हल्के यौन दुष्प्रभाव जैसे स्खलन विकार, स्तंभन दोष और कामेच्छा में कमी का कारण हो सकता है। कुछ लोगों को एलर्जी का अनुभव भी हो सकता है जैसे खुजली, रैशेज और होंठ या चेहरे की सूजन। यदि आप इनमें से किसी भी दुष्प्रभाव का अनुभव करते हैं तो बिना देर किए अपने चिकित्सक से परामर्श करें। उपचार शुरू करने से पहले अपने चिकित्सक को यह बताना महत्वपूर्ण है कि क्या आप किसी स्वास्थ्य स्थिति के लिए कोई दवा ले रहे हैं। यह आपकी सुरक्षा सुनिश्चित करेगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।